Buxar में थाने से मात्र 100 मीटर की दूरी पर एक सफाई कर्मी बीच सड़क पर अपना ठेला छोड़कर शराब के नशे में सड़क पर लेट जाता है, वहां नौटंकी करता है और उसके बाद लोगों को पुलिस को बुलानी पड़ती है। जब पुलिस आती है तब उसे पकड़ कर ले जाती है। इसके बाद से मेडिकल जांच होता है जिसमें इस बात की पुष्टि होती है कि वह शराब पिया हुआ है। अब यहां सबसे बड़ा सवाल है कि आखिर इतनी सख्ती के बावजूद लगातार मीटिंग हो रहा है, लगातार सचिव बदले जा रहे हैं, अलग-अलग लोगों की जिम्मेदारी सौंपी जा रही है, उसके बावजूद शराब बिहार में कहां से पहुंच रही है या बिहार में बनाई जा रही है तो कैसे बन पा रही है? अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। इस फोटो को ध्यान से देखिए और देखिए कि बीच सड़क पर अपना ठेला छोड़कर कचरा वाला सड़क पर लेटकर नौटंकी कर रहा है। बताया जा रहा है कि थाने से इसकी दूरी मात्र 100 मीटर की है, मतलब कि थाना क्षेत्र से जो थाना है वहां से मात्र 100 मीटर की दूरी पर यह सब कुछ हो रहा है। पुलिस को फोन करके लोग बुलाते हैं तो पुलिस आती है, पुलिस उसे पकड़ कर ले जाती है, उसका मेडिकल जांच होता है, मेडिकल में इस बात की पुष्टि हो जाती है कि इसने शराब पिया हुआ है। इसके बाद से उसके ऊपर एफआईआर दर्ज कर ली जाती है। यह सब ठीक है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिरकार इतनी सख्ती के बावजूद, आखिरकार पूरी, पूरी, पूरी पुलिस प्रशासन इतनी मुस्तैद है, उसके बावजूद कैसे बिहार में शराब पहुंच रही है? या अगर बॉर्डर से यानी कि दूसरे राज्य से शराब नहीं पहुंच पा रही है तो फिर बिहार में ही शराब कैसे बन जा रही है? अभी मात्र 4 से 5 दिन पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शराबबंदी पर कई घंटों की समीक्षा बैठक की थी। उसमें कहा गया था कि कानून को और अधिक सख्त किया गया है, अलग-अलग जिम्मेदारियां दी गई थी, अलग-अलग अधिकारियों के ऊपर जिम्मेदारी दी गई थी और कहा गया था कि अगर किसी भी थाना क्षेत्र में शराब पाई जाती है तो उस थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले थाना के थानाध्यक्ष को निलंबित किया जाएगा और अगले 10 वर्ष तक उन्हें किसी भी थाने की थानेदारी नहीं सौंपी जाएगी। इसको लेकर bihar police association भी सवाल उठा रहा है। वह शंका जाहिर कर रहा है कि आखिरकार इस प्रकार से अगर किया जाएगा तो फिर सरकार किसी भी थानाध्यक्ष पर कार्रवाई करेगी। और bihar police association का कहना है कि ऐसा करने से जो बिहार के पुलिस वाले हैं और उनके परिवार वाले हैं वे इस समय आशंकित हैं, यानी कि उनको अपने करियर का डर सता रहा है। तो दूसरी तरफ शराब बिल्कुल नहीं रुक रहा है, शराब बिहार में अभी भी धड़ल्ले से बिक रहा है। और इसका उदाहरण है कि बक्सर में कोई सफाई कर्मी जिस समय वो कूड़ा लेकर आता है, अपना ठेला बीच सड़क पर छोड़कर सड़क पर लेट कर नौटंकी करता है और वह भी थाने से मात्र 100 मीटर की दूरी पर। और शराब मिलती है तो शराब कैसे मिल जाती है, इसका जवाब शायद ही पुलिस के पास होगा, क्योंकि पुलिस प्रशासन इसमें पूरी तरीके से मुस्तैद है जो कहा जा रहा है। लेकिन असलियत यही है कि अभी भी बिहार में शराब लगातार मिल रही है और किसी भी प्रकार से शराब पर कोई भी असर नहीं पड़ा है। जो शराब माफिया है उनकी खेप अभी भी पहुंच रही है, भले ही सरकार की तरफ से जो भी दावे हों, लेकिन शराबबंदी कानून को लेकर जो भी दावा है वो जमीन पर एकदम इसके उल्टा है जैसा हमारे मंत्री और नेता दावा कर रहे हैं।
बाकी अब आगे देखते रहिए कि क्या कुछ कार्रवाई वहां के थानाध्यक्ष पर होती है, क्या कुछ कार्रवाई वहां के पुलिसकर्मियों पर होती है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि अगर थानाध्यक्ष और पुलिसकर्मियों को इसके बारे में मालूम ही नहीं हो कि शराब लाई भी जा रही है तो उसका क्या उपाय है? क्या ऐसी स्थिति में भी अगर शराब पकड़ी जाएगी तो थानाध्यक्ष निलंबित होंगे? और इसी बात को लेकर bihar police association अब सवाल पूछ रहा है। bihar police association का साफ तौर पर कहना है कि अगर ऐसा होता रहा तो यह बिहार के लिए ठीक नहीं है और कई जो थानाध्यक्ष हैं, कई जो पुलिस कर्मचारी हैं, उनकी पदोन्नति रुक जाएगी। बाकी bihar police association विरोध कर रहा है। इसके बाद कांग्रेस पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है कि शराब की दुकानें खोल दी जाएं, शराब का रेट तीन गुना कर दिया जाए और जो शराब है वो लीगल तौर पर बिहार में बेचा जाए। इससे वो फायदा गिना रही है। कांग्रेस पार्टी का कहना है कि राज्य सरकार का राजस्व बढ़ेगा, राजस्व बढ़ेगा तो उस पैसे से राज्य में फैक्ट्रियां लगाई जाएं और लोगों को रोजगार दिया जाए। बाकी आगे देखते रहिए कि किस प्रकार से शराबबंदी को सफल बनाया जाता है और क्या वाकई शराबबंदी सफल होती है या पिछले तीन चार सालों से जिस प्रकार से शराबबंदी सफल चल रही है उसी प्रकार से चलती रहेगी। आगे अगर कुछ नई जानकारी आएगी, कुछ नया अपडेट आएगा तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। बाकी अब तक की अपडेट यही है कि उस सफाई कर्मी के ऊपर एफआईआर दर्ज की जा चुकी है, आगे की कार्रवाई की जा रही है। इसके अलावा कुछ अन्य जानकारी आएगी तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। वीडियो समाप्त करते हैं। अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए और अगर Youtube पर देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी मिलता है फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे ओम प्रकाश खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।